हेलो दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखेंगे 15.2 में आपके जो सूत्र काम आएंगे उनको। तो दोस्तों वीडियो लास्ट तक देखना और 15.2 के आपके जो भी सूत्र हैं राजस्थान गणित कक्षा नंबर 10 की जो प्रश्नावली है वृत्तों की परिधि एवं क्षैत्रफल। तो सबसे पहला सूत्र सीखते हैं। सबसे पहला सूत्र है हमारी चाप की लंबाई। चाप की लंबाई। तो दोस्तों चाप की लंबाई जब भी आपको याद करनी हो तो देखो एक वृत्त होता है, यहाँ इस प्रश्नावली में वृत्त है। अब चाप की लंबाई क्या होती है, जैसे कोई त्रिज्यखंड है, यहां से मानो कि ये कोई आपका त्रिज्यखंड है, तो चाप की लंबाई, ये जो भाग है, ये जो त्रिज्यखंड है, ये जो जो भाग बन रहा है इसको क्या कहेंगे हम, लंबाई, चाप की लंबाई। ये होता है आपका चाप, क्योंकि यहां पर हम प्रकार रख के इस यहां से काटेंगे, फिर यहां पर काटेंगे और जो ये बीच का भाग होगा इसको क्या कहेंगे हम, चाप की लंबाई। अब चाप की लंबाई याद करने का सूत्र क्या होता है आपका, सूत्र होता है पाई आर थीटा बट्टा एक सौ अस्सी। या तो आप ये सूत्र याद कर सकते हो या एक दूसरा सूत्र भी होता है two pi r into theta बट्टा तीन सौ साठ। दोनों का मतलब एक ही होता है। देखो पाई आर थीटा बट्टा एक सौ अस्सी या दो से तीन सौ साठ को काटो एक सौ अस्सी आएगा और ऊपर क्या बचेगा पाई आर थीटा। तो बस एक ही मतलब है दोनों सूत्रों का। तो एक ये सूत्र हो गया और 15.2 में आपका एक सूत्र और काम आएगा, जिसे दोस्तों ये कोई आपका एक वृत्त है, ठीक है, यहां केंद्र से हमने चाप काटा, ठीक है। अब जो त्रिज्यखंड बना, ये ये जो त्रिज्यखंड बना इसका क्षैत्रफल हमें पूछेगा। क्या पूछेगा, इस त्रिज्यखंड का क्षैत्रफल, त्रिज्यखंड का क्षैत्रफल। तो त्रिज्यखंड का क्षैत्रफल जब भी आपको पूछे तो इसका सूत्र होता है आपका पाई आर स्क्वायर थीटा बट्टा तीन सौ साठ, ठीक है। अब देखो इसमें two pi r into theta बटा तीन सौ साठ है और इसमें पाई आर स्क्वायर थीटा बटा तीन सौ साठ। आप इस सूत्र को ऐसे भी लिख सकते हो, पाई आर स्क्वायर, ठीक है, इंटू थीटा बट्टा तीन सौ साठ, एक ही मतलब है। तो ये जो दो सूत्र हैं ये आपकी इस प्रश्नावली में काम आने वाले हैं। मैं अगले वीडियो में इसके उदाहरण से डालूंगा, तब आपको पूरा बताऊंगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।